चलिए इस बीच तैयार है ब्रजेश, और ब्रजेश आपको लेकर डिटेल बता रहे हैं। कल जो SEBI की बोर्ड बैठक हुई उसमें बड़े बड़े प्रपोजल्स को ग्रीन सिग्नल मिला है, क्लियरेंस। तो क्या क्या खास चीज़ जो आपको जाननी समझ लेनी चाहिए, ब्रजेश बताएँ।
बिल्कुल, सबसे पहले और जो सबसे इम्पोर्टेंट हमने पहले जब कहा था, सोमवार को हमने बताया था कि जो F and O सेगमेंट में यानी वायदा कारोबार में जो शेयरों की एंट्री का पैमाना है उसको बदलने को SEBI बोर्ड से मंजूरी मिल सकती है और उसके लिए जो पैमाना तय किया गया है नया, उसको मंजूरी मिल गई है। और जो पैमाना तय किया गया है वो ये तय किया गया है कि मार्केट वाइड पोजीशन लिमिट 1500 करोड़ होनी चाहिए और एवरेज डिलीवरी डेली वॉल्यूम 35 करोड़ होना चाहिए और ये जो median quarter sigma order size है वो 75 लाख होना चाहिए। अभी ये 25 लाख है। मार्केट वाइड पोजीशन लिमिट का जो करंट क्राइटेरिया है वो 500 करोड़ का है और एवरेज डेली डिलीवरी वॉल्यूम का जो क्राइटेरिया है अभी वो 10 करोड़ का है। तो एक तरह से करीब करीब तीन गुने की बढ़ोतरी जो है कर दी गई है और इसमें जो है टर्नओवर जिस हिसाब से बढ़ा है उसी के हिसाब से इसको बढ़ाया गया है मोटे तौर पर। दूसरा जो इम्पोर्टेंट था वो ये था कि जो वॉलंटरी डीलिस्टिंग के नियम हैं उसको बोर्ड ने अप्रूव किया है। वॉलंटरी डीलिस्टिंग का नियम इसलिए भी लाने की ज़रूरत पड़ी क्योंकि ये जो शर्त है कि कम से कम 90 परसेंट जो शेयर्स हैं वो आने चाहिए तभी डीलिस्टिंग हो सकती है। तो बहुत सारे लोग ये करते थे कि 10 परसेंट या 11 परसेंट ले लिया, पहले ही उठा लिया भनक लगते ही, और उसके बाद एक तरह से प्रमोटर्स को एक तरह से कहें तो ब्लैकमेल जैसा भी करते थे और काफ़ी अड़ंगे लगते थे। तो उस चीज़ को आसान करने के लिए ये इस डीलिस्टिंग के नियमों को और थोड़ा आसान किया गया है। इसमें फिक्स्ड प्राइस का भी फार्मूला लाया गया है, लेकिन उसकी उसकी कंडीशन है कि कम से कम वो फ्लोर प्राइस से 15 परसेंट ऊपर कम से कम होना चाहिए। तो एक ये चीज़ है। इसके अलावा जो इन्वेस्टमेंट और होल्डिंग कंपनियां थीं उनके लिए भी डीलिस्टिंग को आसान बनाने की बात कही गई है। तीसरा जो मुद्दा था इम्पोर्टेंट ये था कि जो फाइनेंशियल इन्फ्लुएंसर्स हैं, जिनको Fininfluencers कहते हैं, उनको किस तरह से जो SEBI के अधीन आने वाली संस्थाएं हैं उनसे उनका रेवेन्यू मॉडल किस तरह से कट किया जाए ताकि वो कुछ भी, चूँकि उनको सब्जेक्ट की समझ कम ही को होती है और वो अपने हित ज़्यादा फैलाते हैं ना कि निवेशकों के हित की बात करते हैं, तो ऐसे लोगों को किस तरह से कट किया जाए सिस्टम से, तो उसका नियम लाया गया है। इसके इसी से जुड़ा एक और मुद्दा था, ये था कि बहुत बार ख़ासतौर पर ये जो इंदौर वाला मॉडल है जो काम करता है, वहाँ से शिकायतें आती हैं कि किसी से 10 लाख ले लिए, 5 लाख ले लिए फ़ीस के नाम पर और कुछ भी स्ट्रेटजी बताई और कोई फ़ायदा नहीं हुआ। और ऐसे लोग ये कहकर कहते थे कि हम तो SEBI रजिस्टर्ड हैं, हमारा ये प्रमाण है, वो प्रमाण है। तो ऐसे सारे लोगों को, ऐसे सारे लोगों से निवेशक बच जाएं, इसलिए एक्सचेंज के अधीन काम करने वाली संस्था के थ्रू रूट होकर ही जो है ये फ़ीस उनको जाएगा। एक और मुद्दा था जो ये था कि जो मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर इंस्टीट्यूशंस हैं जिसमें कि stock exchanges, clearing corporation, depositories आती हैं, तो इनके काम करने के तरीका और इनकी जो स्टेट्यूटरी कमिटीज़ होती हैं, जैसे इन्वेस्टमेंट कमेटी है और बहुत सारी कमिटीज़ होती हैं, तो ये किस तरह से काम कर रही हैं, तो इनका इनके कामकाज का इवेलुएशन करने के लिए नियम बनाना था, तो उसको भी मंजूरी मिली है।
बिल्कुल, तो ये हैं सारे के सारे बड़े डिसीजन जो SEBI की इस बोर्ड बैठक में हुए। और SEBI चेयरपर्सन madhabi puri buch ने एक बार फिर से चिंता जताई है और इस बार का मुद्दा बेहद अहम और बेहद गंभीर भी है। असल में क्या है मुद्दा और चिंता किस बात की है और क्या कुछ कहा है SEBI चेयरपर्सन ने, सुनिए।
We have, as you know, published that research report to say that 9 out of 10 people lose money in F&O. The trend that we are seeing in terms of even the type of trading that is happening. So, you know, concentrated in weekly options, only on the expiry day, in the last 1 hour. We have seen anecdotally cases where people borrow money, uh, including by, you know, their parents are mortgaging their homes and everything, and then they are borrowing that money and putting it into this speculative activity. Is that a good thing? It's not a good thing.
कि तो आप उधार लेकर फिर वायदा कारोबार में ट्रेडिंग कर रहे हैं, ये और भी ज़्यादा खतरनाक है, ऐसा कहना है SEBI चेयरपर्सन का। तो और उनका ये साफ कहना है कि वायदा कारोबार की ट्रेडिंग में फ़ायदा कम नुकसान ज़्यादा होता है, सावधानी रखें, ये बेहद ज़रूरी है।
एब्सोल्युटली। तो चलिए, ये है कल हमारे जितने एक्सक्लूसिव खबर थी उस पर तो मोहर लगी है, बट जो बदलाव आए हैं उस पर भी आपको रखना है फोकस। आइए।